अब हम डिस्कस करते हैं पेरिंट्स एक्सपेरिमेंट पेरिंट्स एक्सपेरिमेंट को हम पहले भी थोड़ा डिस्कस कर चुके हैं कि आपका इविघरोन नंबर है वह आपका हिस्टरी में पहली बार आपका ज़ो इवघरोन नंबर है उसको एक्सपेरिमेंटरिश फाइंड आउट किया था कर अपकरी कitos कर एक तरह कह में कि ब्राउनियन मोशन को एक्स्प्लेन करने के लिए हमारे पास एक्सप्रेशन थे आपके वह जो जो स्क्वेर मीन डिस्प्लेस्मेंट है पार्टिकल का उनके लिए एक्स्प्रेशन था रॉटे जो एक्सप्रेशन हमारे पास था वो क्या आया था कि जो आपका मीन स्क्वेर जो डिस्प्लेस्मेंट है जिस्क्वेर मीन डिस्प्लेस्मेंट वो किसके क्वल था kbT सुपोस हमारा टायम है जहां तक अम औब्जर्वेशन कर रहे थ्री नीटा पाई इंटू और है यह हमारे पाईसाओ अआ था तो हम क्या करते थे यहां पर उपर नीचे क्या करते थे जो आपका एव गैद्राओ नंबर है उसका मल्टिप्लाई करते थे यहां से आपका हो जाता है यहां तक आप ओजर्वेशन ले सहेंर हो थि यहां पर आपका नीटा जो है वह लिक्विड जो है आपका उसके उपर डिकंड करेगा उसकी विस्कोसिटी कितना है जिस लिक्विट में जो आपका पार्टिकल है वह सस्पनल है अधे जो यह हमें पता होगा उस पालिटिकल का ओके फिर यहां से अगर यह क्वांटिटी अगर हमें और पता लग जाए देन हम आवगातरों नंबर है उसको ऌस्पंडेट कर सकते हैं वह सारी क्वांटिटी पता होता है सिर्फ पता जो प्रोब्लम है वो इसमें होती है अब को छो स्क्वें में जो डिसप्लेसमेंट है स्सक्व पर्टेटल का उसकी अंदर सो Cats कर से कि पैरिन यह बिटो इस्के लिए उन्होंने क्या वाटडरॉप लिया उसके अंदर उन्होंने सिंगल यद्ञ डाला एग आपका गम गेंबोज एक पार्टिकल होता है एक तरीके से एक तरीके से आवसेश है पेड़ का किसी पेड़ का इसका जो मास है वो जो अपना वाटर होता है उससे थोड़ा ज्यादा होता है तो यह जो पार्टिकल है यह इसके अंदर डालने के बाद क्या है इसके मोशन को उन्होंने स्टाडी किया उसको स्टाडी करने के लिए हमें पता है कोई मेगनिफाइंग अप्रेटेस चाहिए जो एक तरीके से पुरा फाइन मेजरमेंट कर सके उस पार्टिकल के मोशन का उन्होंने क्या क्या है इसके अंदर एक अप्रेटेस यूज किया था कैमेरा लुशाइडा अब यह कैमेरा लुशाइडा क्या होता है कैमेरा नहीं है किसी तरीके का बट यह तरीके का माइक्रोस्कोप होता है कैसे होता है इसमें इसका अरेजमेंट देख लेते हैं कि यह सुपोज हमारा क्या है यहां से अगर हम उब्जर्वेशन ले रहे हैं कुझ सु यह क्या होगा यह माइक्रोस्कूप जो है इसके दो पार्ट हो घृँक पहला को होगा जिस नहीं पर सुपोर्ज हमने क्या है सबस्टेंच रखा के यह हमारा वाट रहे है IT के इंदर पार्टिकल का मोशन हो रहा है है यहां यह आपका होगा और दिन इसका दूसरा पार्ट है वो आपका क्या होगा यहां पर हम क्या करेंगे एक paper लेंगे उसको fix कर देंगे टेबल के उपर टेप बगरा लगा कैसे करके और जैसे ही यहां पर हम कुछ भी drawing करेंगे suppose यह तो क्या करेगा magnify कर देगा इसको zoom करेगा पूरा और यह जो paper है इसको भी zoom करके यह क्या करेगा यहाँ पर हम एक साथ दिखाएगा तो यह क्या करेगा इस paper को इसका जो particle है जो हमें दिख रहा है यहाँ से जो भी दिखेगा उसको कुछ उस पेपर के ऊपर ओर्लैप कर देता है और हम किया करते हैं कि जासे से पार्टि एक时间 मूँव कर रहे हैं कि उसका जो ट्रेस है वह कया है ऐक पर कर लेता है कि अब यह है एक जो मौक्रो स्कॉप ईसके अंदर लाइन्स बनी होती है इसे grid lines होती है इसे इनके अंदर क्या होता है कि जो 16 lines है वो एक्वल होती है आपकी 5 into 10th or minus 3 cm it means precise एक तरीके से value find out कर सकते हैं इस particle का because 5 into 10th or minus 3 cm है काफी छोटा बजाता है और एक एक डिवीजन एक particular division में जो है वो आपका बहुत कम हो जाए विगोज यह तो 16 division का है वन डिवीजन का आप करोगे तो 5 divided by 16 हो जाएगा एंट्व अप्रोक्शिमेटल लिया प्रटेंज और मिनिस 4 cm हो जाथा तो बहुत छोटा value होगा ओके इतना प्रिसाइज हमारे बास यहां पर value मिलेगा तो उन्होंने क्या क्या यह जो पार्टिकल था इसका motion उन्होंने क्या क्या जो जो camera lucida था उसकी help से उन्होंने क्या कर लिया ट्रेस कर लिया सो कुछ इस तरीके से हमें क्या मिला सुपोज यह हमारी grid lines थी ओके और यह जो पार्टिकल है यह सुपोज कुछ इस तरीके से मूव कर रहा है कि इसकी जो collisions है इन दो collisions के दो successive collisions के बीच में हमें क्या करना है x-axis की बात करते थे न हम ओनली यहां पर x-axis में उन्होंने क्या क्या x-axis में हमें वैल्यू find-out करनी है कि यह कि डिस्टांक से तनी X-axis में कितना displacement X-axis में ही चेक करेंगे हर बाद इसका X-axis निकाला suppose X1 आया फिर यहां से इसका value because 16 is equal to कितना है 5 x 10 बार minus 3 cm है ना so इनकी help से क्या division की help से division count करके फिर इनका value find out क्या so X-axis पर कितना है इसका displacement होगा X direction में टोटल यह नहीं निकालना X direction में निकालना because हमारा जो expression है वो only एक तरीके से one dimension case था okay so यहां से X1 मिलेगा suppose second का X2 मिलेगा फिर हम क्या करेंगे सभी quantity का square करेंगे okay suppose हमारे पास क्या 100 observation आई X1 X2 तो हम क्या करेंगे कि XI square है इसका summation करेंगे और 100 से divide करके इसका average find out कर लें okay so हमारे पास क्या किसका value मिल गया X square bar यह हमारे पास क्या आगया value आगया हां पर और जो observation लिया इस case में वो जो टो था टो हमारा क्या उन्होंने 30 seconds तक ही observation लिया 30 seconds काफी कम time था बट जो particle है उसके motion के लिए काफी ज्यादा है बहुत ज्यादा collision कर जाएगा इतने time में 30 seconds में okay so इस तरीके से क्या उन्होंने observation दिया उसका result find out क्या तो हमारे पास पता लग जाता है यहां से टी आप जो water है उसका आप निकाल सकते कितना temperature होगा नीटा है नीटा हमने water लिया यहां पर तो water का viscosity आ जाएगा रेडियेंस जो suspended particle है ना गम गैंबोच उसका क्या है जो radius है वो यहां पर find out क्या कितना होगा अब एक तरीके से हमीं यह लग रहा है कि यह जो experiment है यह easily perform हो गया यहां पर हमें superposition मिला particle का motion का और हमने उसको बेपर पर ट्रेस कर लिया directly हमने निकाल लिया बट यह इतना भी simple नहीं है जितना हमें दिख रहा है और इसके अंदर जो observation है जैसे gum gamboge उन्होंने कैसे select किया विकोज यह जो particle है यह वैसे हमने देखा था कि कितना टेंद वार सेवन कोलीजन करता है ना पर सेगिंड पर सेगिंड टेंद वार सेवन कोलीजन करता है बट क्या है हमने यह जो particle है इसका velocity इतना कम लेके चलेंगे इसको velocity को कम कैसे कर सकते हैं कि हमारा जो material है उसका जो मास है वह ज्यादा है compared to water molecule क्या होगा कोलीजन की वजह से उसके उपर किसी भी तरीके का effect नहीं पड़ेगा water molecule बिकोज अगर कम होता तो तो वह ज्यादा फास्ट लिमूब करता water molecule से भी बट यहां पर water molecule से काफी हाई लेके हाई मास का लेके जलते हैं पर्टिकल सो क्या होगा इसका velocity है वो क्या होगा उसका value कम होगा जिसकी विजह से क्या है इस पार्टिकल के जो motion है उसको trace करने में काफी एक तरीके से हमें गया है problem नहीं होगी इत्मी ज्यादा जो गैंबोज पार्टिकल है इस एक्सपेरिमेंट में उसका जो वेलोसिटी है वी अरे मैस वो अगर हम मेजर करें उसका value आता है और वाटर पार्टिकल का तो क्या है जो वेलोसिटी काफी ज्यादा होगा विकोज इसका जो मास है पार्टिकल का वो इक्वल होता है आपका 3 इंटू 10 वार माइनस 17 केजी जो की अप्रोक्सिमेटली टैंट वार 9 टाइमस है एच टू होगे 10 वार 9 टाइमस है इट मींस काफी ज्यादा है और अगर कंपेर करें तो यह जो वेलोसिटी है आपका जो आपका एच टू हो पार्टिकल से उनका वेलोसिटी कुछ 400 मीटर पर सेकिंड के लग बग मिलेगा बट यहाँ पर हमारी क्या है काफी कम वेलोसिटी मिल रहा है जैसे हम इसको ट्रेस कर पाते हैं ओके टेंपरेचर का वेल्यू हमें यहां से मेजर के हमने 300 गैल्विन पर व्यार्मस वेलोसिटी इतना आता है ओके और मास इसका 3 इंटू 10 वार माइनस 17 केजी है और जो इसका रेडियस होगा अगर हम रेडियस इस पार्टिकल का मेजर करें तो रेडियस होगा आपका 2 इंटू 10 वार माइनस 7 मीटर जो है वो आपका इस गैमवोज पार्टिकल का रेडियस होता है जो जो पार्टिकल है जो पैरिंह एक तरीके से सीलैक्ट किया था वो भी एक तरीके से important है विखोज अगर हम पार्टिकल चेंज करेंगे तो उसका जो विएयरे मैस सेटे है वो जैण हो जाएगा और हमें ऐसा वेलिए ये जुड़िश्य ऑज रहा है जली अधरवाइस तो हम उसको ट्रेस ही नहीं कर पाएंगे ऐसा नहीं है कि इस एक्सपेरिमेंट से हमने जो उसका पार्टिकल का जो एक तरिगे से जो मोशन है उसको कॉंपलेटली ट्रेस किया है विगोज हमें पता है तो और सेवन कोलीजन पर सेकेंड में होती है तो काफी ज़्यादा कोलीजेंस होती है को यह हमने सुपोज यहां पर ए-b यह हमारा सेक्शन था ए-b हमने तो क्या किया कि पारिटिकल देखा ए से भी पोइंट तक जा रहा है है बट इसको 100 टाइम्स मैगनिफाई अगर करेंगे इसको क्या करेंगे 100 टाइम्स magnify then हम क्या चाहिए करेंगे कि आपका जो a b path है suppose यहाँ पर a है और यहाँ पर हमारा b था यह भी आपका motion है ना वो भी क्या होगा zigzag direction में होगा अगर 100 times अगर इसको लेके चलते हैं okay so precisely बिल्कुल accurate तो नहीं निकाल सकते बड़ एक तरीके से क्या है कि मेजरेबल जो वैल्यू है वो हम क्या है find out कर सकते हैं exact value तो काफी hard होता है निकालना और जो इसकी parent जो experiment है उसकी health से जो एवगेद्रों नंबर है उसका वैल्यू कितना आया था एन्ने है वो सबसे पहले निकला था 6.85 इंड़ दान्वार माइनस 20 प्लस 23 और बाद में अगर इस experiment को क्या है अलगलग particles के साथ के आगया अलगलग solution से था कि इसका जो velocity है वो कम हो उसको precisely measure कर सके different different लेने के बाद और क्या है उसको और accurate करने के बाद हमें क्या है 6.05 मिल जाता है वैल्यू जो कि 1% के साथ होता है वैल्यू होता है और कि 1% error के साथ हमें 6.05 मिल जाता तो एक तरीके से काफी अच्छा है अगर 1% error के साथ experimentally अगर हमने उसका value find out किया using kinetic theory of cases इस तरीके से जो setup था हमें जाना जरूरी था कि कैसे उन्हों ने उसको जो particle का motion उसको trace किया होगा experimentally और इसमें ज्यादा कुछ नहीं हम numerical की help से पहले ही find out कर सके हैं यह नहीं का जो value है बट एक तरीके से apparatus वगरा देखना था कि किस तरीके का होता है camera lucid जो है वह एक तरीके से अलग point आया था समझने का ओके इस तरीके से जो है वह आपका experiment है पैरिन का वह complete हो जाता है यहां पर प्रोसेजर था वही important है और calculation तो हम पहले भी कर चुके थे question में एक problem था उसमें यह हमारे complete हो जाता है पैरिन एक्सपरिमेंट के करें कर दो